साथियों, आज केंदर से भेजी, पाई पाई भी यहां इमान दारी से लग रही है और इन्वेश्टर भी खुले मन से पैसा लगाने आ रहे हैं। अभी मुझे हमारे मनोश सिनाजी बता रहे थे कि तीन साल पहले यहां के जीलों के हाथ में पूरे राज्य में पाँच हजार करोड रुपिया ही उनके नसीब होता था और उसमें ले लदाक सब आ जाता था। उन्होंने कहा छोटा सा राज्य है आबादी कम है लेकिन पिछले दो साल में जो गती आई है इस बार बजेट में जीलों के पास पाईस हजार करोड रुपिये सीधे सीधे पंचायोतों के पास विकास के लिए दिये जा रहे हैं। इतने छोटे राज्य में ग्रासरूट लेवल की डेमोक्रेटिक सिस्टिम के द्वारा विकास के काम के लिए कहां पाँच हजार करोड और कहां बाईस हजार करोड रुपिये ये काम हुआ है भाईयों। आज मुझे खुसी है रतले प्रावर प्रोजेक्ट और क्वार प्रावर प्रोजेक्ट जब मनकार तयार होगे तो जम्मू कश्मीर को परियापत बिजली तो मिलेगी ही। जम्मू कश्मीर के लिए बिजली एक कमाई का बहुत बड़ा नया खेत्र खुलने वाला है जो जम्मू कश्मीर को नई आर्थी गुंचाईयों की और ले जाएगा। अब देखिए कभी दिल्ली से एक सरकारी फाइल चलती थी जरह मेरी बात समझ रहां। दिल्ली से एक सरकारी फाइल चलती थी तो जम्मू कश्मीर पहुंचते पहुंचते दो तीन हफते लग जाते थे। मुझे खुशी है कि आज पानसो किलो वोट का सोलर पावर प्लान सिरफ तीन हफते के भीतर यहां लागू हो जाता है बिजली पादा करना चोड़ू करता है पल्ली गाउं के सभी गरों में अब सोलर पिजली पहुंच रही है यह ग्राम उर्जा स्वराच उर्जा स्वराच का भी बहुत बड़ा उदारन बना है काम के तौर तरीकों में यही बदलाव जम्मू कश्वीर को नई उचाईयों पर ले जाएगा साथियों मैं जम्मू कश्वीर के नवजवानों को कहना चाहता हूँ साथियों मेरे शब्दों में भरोसा कीजिए गाटी के नवजवान आपके माता पिता को आपके दादा दादी को आपके नाना नानी को जिन मुसीबतों से जिन्दगी जीनी पड़ी मेरे नवजवान आपको कभी भी ऐसी मुसीबतों से जिन्दगी जीनी नहीं पड़ेगी ये मैं करके दिखाऊंगा ये मैं आपको विस्वात दिलाने आया हूँ